Welcome to my channel one vision MBBS. आज हम बात करेंगे मेटास्टेसिस के बारे में। हाँ, देखिए, हमने मैलिग्नेंट फीचर्स की तीन कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी थी, एनाप्लासिया, इन्वेजिनेस एंड मेटास्टेसिस। इन्वेजन के बारे में हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया। आज हम डिस्कस करेंगे मेटास्टेसिस। मेटास्टेसिस के डेफिनेशन में क्या आएगा? Spread of tumor from origin site to a secondary site by the invasion, this called the metastasis. Okay, देखिए, तो हमने पिछले वीडियो में इन्वेजन में डिस्कस किया था कि जो मतलब प्राइमरी ट्यूमर सेल है, देखिए ये है primary tumour cell, by the invasion reach to a secondary site. Okay, so this called the invasion. And यहाँ पे जो मेटास्टेसिस में जो मेटास्टेसिस है वो क्या है, वो differentiate features differentiated features of malignant tumour from the benign tumour. Okay, और यहाँ पे जो मतलब मेटास्टेसिस होगा उसमें कौन कौन से रूट आएंगे, तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे रूट्स ऑफ मेटास्टेसिस। इसमें तीन रूट आएंगे, lymphatic spread by the hematogenous route and the spread along body cavities and the natural passage. Okay, तो फर्स्ट हम समझते हैं लिम्फेटिक स्प्रेड के बारे में। देखिए, तो लिम्फेटिक स्प्रेड में क्या आएंगे, देखिए तो जो नॉर्मल जनरली जो कार्सिनोमा होता है वो लिम्फेटिक रूट के थ्रू स्प्रेड होता है एंड जो सार्कोमा होता है वो हेमेटोजेनियस रूट के थ्रू स्प्रेड होता है। ओके, तो यहाँ पे जो मतलब लिम्फेटिक स्प्रेड में कौन से कैंसर से लाएंगे, कार्सिनोमा। ओके, सो हम देखते हैं फीचर्स ऑफ लिम्फेटिक स्प्रेड। उसमें फर्स्ट आएगा फर्स्ट आएगा regional nodal metastasis. What is mean by the regional nodal metastasis? Regional nodal nodal metastasis means मतलब जो प्राइमरी साइट होगा, प्राइमरी साइट से ट्यूमर सेल का स्प्रेड होगा नियरेस्ट साइट पर। ओके, देखिए तो मैंने पिछले वीडियो में इन्वेजन में बताया कि मतलब ट्यूमर सेल का मतलब जो मूवमेंट होगा ब्लड वेसल पे वह कहाँ पे स्टॉप होगा, नियरेस्ट ऑर्गन पे। ओके, तो देखिए तो यहाँ पे जो लिम्फेटिक स्प्रेड में फर्स्ट फीचर्स आएगा रीजनल नोडल मेटास्टेसिस, उसमें आएगा from the origin site to nearest site. Okay, इसे हम कहते हैं रीजनल नोडल मेटास्टेसिस। और उसका एग्जाम्पल है from the carcinoma of breast to axillary lymph node and the bronchogenic carcinoma to the hilar and paratracheal lymph node. देखिए तो यहाँ पे जो मैंने एक फिगर बताई है, देखिए तो यहाँ पे जो मतलब ब्रेस्ट कैंसर में जो ट्यूमर सेल होता है वो प्राइमरी साइट कौन सा आएगा, कौन सा आएगा प्राइमरी साइट ब्रेस्ट में, और उसका मतलब जो मेटास्टेसिस होगा वो secondary site axillary lymph node, so वो नियरेस्ट लिम्फ नोड है ब्रेस्ट से। ओके, तो उसे हम कहते हैं कहते हैं nodal metastasis. So nodal metastasis में क्या आएगा, नोडल मेटास्टेसिस इंक्लूड करेंगे मतलब ट्यूमर सेल का स्प्रेड होगा नियरेस्ट साइट पे, nearest organ, nearest tissue, nearest lymph node, उसे हम कहेंगे नोडल मेटास्टेसिस। और दूसरा एग्जांपल है कि मतलब जो कैंसर ऑफ लंग है वो कहाँ पे स्प्रेड करेंगे, hilar lymph node and pretracheal lymph node. Okay, तो ये हो गया first feature regional nodal metastasis. Okay, so हम समझते हैं दूसरा फीचर्स। देखिए तो दूसरा फीचर्स आएगा स्किप मेटास्टेसिस। स्किप मेटास्टेसिस का मतलब क्या होता है कि मतलब देखिए तो हमने देखा कि मतलब जो लिम्फ नोड होगा, जो मतलब प्राइमरी साइट्स होगा ट्यूमर्स को, वो इन्वॉल्व करेंगे नियरेस्ट स्ट्रक्चर को, लेकिन जो यहाँ पे जो ट्यूमर सेल होंगे वो नियरेस्ट स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व नहीं करेंगे और दूसरे दूसरे स्ट्रक्चर को इन्वॉल्व करेंगे, क्योंकि बाय यहाँ पे जो मतलब एक एनास्टोमोसिस होता है वेनस लिम्फेटिक एनास्टोमोसिस, इसकी वजह से जो नियरेस्ट साइट की वजह वो दूसरी साइड पे मतलब जो नियरेस्ट साइड के दूर है, जो मतलब वहाँ पे जो नियर साइड के दूर है वहाँ पे वो मेटास्टेसिस करेंगे। ओके, देखिए तो यहाँ पे मैंने लिखा है sometime the lymphatic metastasis do not develop in the first और nearest lymph node because of the venoso lymphatic anastomosis. Okay, ये होगा स्किप मेटास्टेसिस। हम समझते हैं रिट्रोग्रेड मेटास्टेसिस के बारे में। रिट्रोग्रेड मेटास्टेसिस में क्या होता है कि जो यहाँ पे ट्यूमर सेल है वो स्प्रेड करेंगे against the flow of lymph due to obstruction of lymphatic by the tumour cell. देखिए तो यहाँ पे क्या होगा कि ट्यूमर सेल की बहुत ज़्यादा ग्रो होने की वजह से लिम्फेटिक का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा और ऑब्स्ट्रक्शन हो जाने की वजह से ट्यूमर सेल लिम्फ का जो फ्लो होगा उसकी ऑपोजिट साइड स्प्रेड करेंगे। ओके, उसे हम कहते हैं retrograde metastasis. So retrograde metastasis के एग्जाम्पल में आएंगे आ, क्या आएगा, bronchogenic carcinoma to the axillary lymph node. So देखिए हमने आगे पढ़ा पढ़ा कि अगले मतलब जस्ट हमने डिस्कस किया कि जो ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा को nearest site hilar lymph node and paratracheal lymph node उसको इन्वॉल्व करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो रिट्रोग्रेड स्प्रेड की वजह से ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा वो मेटास्टेसिस होगा एक्सिलरी लिम्फ नोड पे। ओके, उसे हम कहते हैं रिट्रोग्रेड मेटास्टेसिस। तो थर्ड पॉइंट, फोर्थ पॉइंट आएगा Virchow's lymph node. So Virchow's मतलब वर्चोस लिम्फ नोड का हमका मतलब पता है, वर्चोस लिम्फ नोड का मतलब होता है supraclavicular lymph node, supraclavicular lymph node. So मतलब वर्चो वर्चोस लिम्फ नोड मेटास्टेसिस में क्या होता है कि मतलब जो ट्यूमर होगा, जो एब्डोमिनल ऑर्गन्स का जो ट्यूमर होगा, जो कैंसर होगा, वो स्प्रेड करेंगे सुप्रा क्लेविकुलर लिम्फ नोड में, उसे हम कहते हैं Virchow's lymph node lymph nodal metastasis. Okay, तो यहाँ पे आएगा supraclavicular lymph node from the cancer of abdominal organs. Okay, तो ये पूरा का पूरा हो गया लिम्फेटिक रूट के बारे में। तो लिम्फेटिक रूट में आ, कौन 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 से पॉइंट आएंगे? Regional nodal metastasis, skip metastasis, retrograde metastasis and the Virchow's lymph nodal metastasis. और उसका मतलब जनरली इन्वॉल्व करेंगे कार्सिनोमा और सार्कोमा स्प्रेड करेंगे हिमेटोजीनियस रूट के बारे में। ओके, सो यहाँ पे दूसरा रूट आएगा हिमेटोजीनियस रूट। हिमेटोजीनियस रूट देखिए आगे बताए उसी तरह के मोस्ट कॉमन ट्यूमर स्प्रेड होगा by the hematogenous route is sarcoma. Okay, और जो मतलब हिमेटोजीनियस रूट के थ्रू जो ऑर्गन इन्वॉल्व होगा उसमें आएंगे लीवर, लंग्स, ब्रेन, बोन और किडनी। और कहाँ पे मतलब ट्यूमर सेल नहीं जाएंगे, मतलब मेटास्टेसिस कहाँ पे ट्यूमर सेल का विच ऑर्गन में ट्यूमर सेल मेटास्टेसिस नहीं होंगे, उसमें आएगा spleen, heart and skeletal muscle. देखिए तो मैंने पिछले वीडियो में जो इन्वेजन का वीडियो था उसमें बताया था seed soil hypothesis. Seed soil hypothesis का मतलब होता है कि ट्यूमर सेल वहाँ पे और जो सेकेंडरी साइड पे ही जाएंगे जहाँ पे उसका ग्रो, उसको न्यूट्रिएंट्स मतलब ज़्यादा मिलेंगे, उसका ग्रोथ ज़्यादा होगा, वहाँ पे ही जाएंगे। तो देखिए तो यहाँ पे जो मतलब ऑर्गन है liver, lungs, brain, bone, kidney, वहाँ पे उसको न्यूट्री वो most common involve secondary site है जहाँ पे हिमेटोजेनियस रूट की हिमेटोजेनियस रूट के थ्रू प्राइमरी ट्यूमर का मेटास्टेसिस होगा। और यहाँ पे जो spleen, heart and skeletal muscle है वहाँ पे प्राइमरी ट्यूमर का मेटास्टेसिस मोस्ट ऑफ नहीं होता। ओके, ठीक है, तो हिमेटोजेनियस स्प्रेड के फीचर्स में आएंगे। फर्स्ट मैंने लिखा है कि मतलब मोस्ट कॉमन वेन के थ्रू हिमेटोजेनियस स्प्रेड में हमें पता है कि मतलब आर्टरी और वेन का इन्वॉल्व होता है, और मोस्ट कॉमन जो मतलब ट्यूमर्स का स्प्रेड होता है वो वेन के थ्रू होता है। देखिए तो यहाँ पे जो फर्स्ट मैंने लिखा है सिस्टमिक वेन, तो सिस्टमिक वेन का फंक्शन क्या होता है कि वो ड्रेनेज करता है from the limbs, pelvis and head and neck का जो ब्लड है उसको ड्रेन करता है वेना केवा में। वेना केवा में से वो ड्रेन ब्लड ड्रेन होता है लंग्स में। देखिए तो यहाँ पे जो मतलब किसी भी साइड लिम्ब, पेल्विस और हेड एंड नेक में ट्यूमर होगा तो वो ट्यूमर का मेटास्टेसिस डायरेक्टली होगा इनटू the lungs.
ओके, तो by the drainage of systemic vein. Okay, तो हमें समझ समझ में आ गया कि जो मतलब लिम्स और पेल्विस और हेड एंड नेक का जो ट्यूमर्स होगा वो इन्वॉल्व कर सकता है लंग्स को भी by the systemic vein. Okay, दूसरा यहाँ पे portal vein. So portal vein का फंक्शन क्या होगा, जो ब्लड ड्रेनेज करना है वो कहाँ पे कहाँ से होता है, बोवेल, स्प्लीन और पेंक्रियास से लीवर तक। सो, यहाँ पे किसी भी जगह पे मान लो कि यहाँ पे बोवेल और स्प्लीन और पेंक्रियास में जो ट्यूमर होगा तो वो ट्यूमर मेटास्टेसिस हो सकता है लीवर में। Okay, by the portal vein drainage. यहाँ पे थर्ड पॉइंट आएगा पल्मोनरी वेन ड्रेनेज। देखिए तो पल्मोनरी वेन ड्रेनेज मतलब पल्मोनरी वेन का फंक्शन क्या होगा, जो लंग्स के जो ब्लड, लंग्स में जो ब्लड होगा उसको ड्रेन करेगा, मतलब left side of heart heart तक ड्रेन होगा और लेफ्ट साइड हार्ट से पूरे का पूरा सिस्टमिक सर्कुलेशन में। सो मतलब लंग्स का जो कैंसर होता है वो सेकेंडरी साइड उसमें का कौन सा होगा, left sided heart and then systemic circulation. Okay, so most common जो मतलब हिमेटोजेनस स्प्रेड में आएगा vein, systemic vein, portal vein and the pulmonary vein. और यहाँ पे जो आर्टेरियल स्प्रेड वो लेस कॉमन होता है और वो ऑलमोस्ट नहीं होता है, क्योंकि जो आर्टरी है उसकी जो वॉल होती है वो थिक होती है और, और जो वेन की वॉल होती है वो थिन होती है। और यहाँ पे जो आर्टरी में इलास्टिक टिश्यू ज़्यादा होती है एंड इसकी वजह से जो इन्वेजन है वो यहाँ पे नहीं हो पाता है। देखिए मैंने आगे इन्वेजन में बताया था कि जो मतलब एक्स्ट्रा सेलुलर मेम्ब्रेन और बेसिलर मेम्ब्रेन है ब्लड वेसल का, उसको हमको मतलब डिग्रेड करना पड़ता है। डिग्रेड करने में जो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम की एक्टिविटी का इन्वॉल्व होता है। और यहाँ पे जो आर्टेरियल में जो आर्टरी की वॉल होती है थिक और इलास्टिक होने की वजह से यहाँ पे इन्वेजन कम होता है, इसलिए जो आर्टेरियल स्प्रेड है वो वेनस स्प्रेड के कंपैरिजन में कम होता है। ओके, और यहाँ पे थर्ड थर्ड रूट आएगा spread along the body cavities, spread along body cavities. देखिए तो उसका मैं मोस्ट कॉमन एग्जांपल आएगा involve Krukenberg tumour. So what is mean by Krukenberg tumour? Krukenberg tumour मतलब एक ओवरी का ट्यूमर है, ओवरी का ट्यूमर है। वो ट्यूमर वहाँ कहाँ से ओरिजिनेट होता है, carcinoma of stomach. So carcinoma of stomach से मतलब स्टमक का जो ट्यूमर होगा वो ओवरी तक स्प्रेड करेगा by the route transcoelomic spread. और जो मतलब जो बॉडी कैविटी होती है, ट्रांससिलोमिक कैविटी होती है, उसके अलॉन्ग जो स्टमक का ट्यूमर होता है वो स्प्रेड होता है ओवरी तक, उसे हम कहते हैं क्रूकेनबर्ग ट्यूमर। ओके, और यहाँ पे दूसरा पॉइंट है along with the epithelial line surface. So मतलब मान लो कि जो वो एंड्रो एंडोमेट्रियम का ट्यूमर हो, वो एंडोमेट्रियम का ट्यूमर स्प्रेड करेंगे ओवरी तक by the fallopian tube lining और द फेलोपियन ट्यूब।
और वाइस वर्सा मीन्स मतलब जो ओवरी का ट्यूमर होता है वो फेलोपियन ट्यूब से, फेलोपियन ट्यूब के थ्रू एंडोमेट्रियम में स्प्रेड होता है और एंडोमेट्रियम का ट्यूमर होता है फेलोपियन ट्यूब के थ्रू ओवरी में स्प्रेड होता है। ओके, और दूसरा एग्जांपल आएगा किडनी से lower urinary tract by the ureter. Okay, तो देखिए, तो यहाँ पे मैंने मेटास्टेसिस में बताया डेफिनेशन। डेफिनेशन में क्या, spread of tumour from the original site to secondary sites by the invasion, this called the metastasis. Metastasis में थ्री रूट्स आएंगे, लिम्फेटिक रूट्स। लिम्फेटिक रूट में मैंने प्रॉपर्टी बताई regional nodal metastasis, skip nodal metastasis, retrograde metastasis and Virchow's nodal metastasis. Second route आएगा हिमेटोजीनियस स्प्रेड। हिमेटोजीनियस स्प्रेड में मैंने बताया मोस्ट कॉमन वेन के थ्रू होता है, मोस्ट कॉमन ऑर्गन इन्वॉल्व होता है लंग्स, लीवर, ब्रेन, और लीस्ट कॉमन ऑर्गन होता है spleen, heart, skeletal muscle. Okay, और वेन्स इन्वॉल्व होते हैं pulmonary vein, portal vein, systemic vein. Okay, और, और जो लास्ट रूट आएगा वो होगा spread along the body cavity. उसका मोस्ट कॉमन एग्जांपल आएगा Krukenberg tumour from the stomach, मतलब tumour of the stomach which spread into the ovary. Okay, तो ये पूरा का पूरा हो गया मेटास्टेसिस के बारे में। Thank you.